नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अन्रुआग और आप देख रहे हैं दोस्तों हम बात कर रहे हैं जिस वैकंसी की वो काफी खास है यानि कि प्रोबेशनरी आफिसर की वैकंसी है जिसके लिए कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं किसी भी डिसिप्लीन से कोई experience नहीं चाहिए application fees बिल्कुल free है all in day की vacancy है और यहाँ पर salary मिलती 28,000 से 40,000 रुपय पर मन्त तो दोस्तो काफी अच्छा मौका है आप सभी को apply करना चाहिए चलिए जानते हैं इसके complete details लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं कि आप इस vacancy के लिए कैसे apply कर सकते हो दोस्तो वीडियो के last में आपको ऐसा apply नाव का बटन मिलेगा आपको इस पर click करना है दिन आपको visit पर click करना है और आप हमारे website के तुर इस vacancy के लिए apply कर पाऊगे साथ ही आप subscribe बटन पर click करके हमारे चैनल को subscribe कर लिए और वीडियो को like and share कर दें इससे हमारा motivation बढ़ता है कि हमारे आपको लिए और भी अच्छे च्छे vacancy लेकर आएं चलिए जानते हैं इस vacancy के complete details दोस्तो फाइलली हम आगे अपने website पर और आप देख सकते हैं और यहाँ पर total number of vacancies specified नहीं है salary की बात करें तो salary यहाँ पर मिलती है 28,000 से लेकर 40,000 के बीच में job location रहेगा all over India और इस vacancy के लिए कौन apply कर सकते हैं तो इस vacancy के लिए all India से candidates apply कर सकते हैं आप चाहें किसी भी state में रहते हो आप इस vacancy के लिए apply कर सकते हो दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ों से पहले आचा give way question है भारत का राष्टर विडिच कौन है आपके options है people, see some, बर्गद या फिर नीम अपनी जवाब comment box में जरूर दें और आप बन सकते हैं एक surprise gift winner साथ ही इस वीडियो को like and share कर दें और दोस्तो अगर आपको WhatsApp पे joblet चाहिए तो आप स्क्रीन पे सो करें नंबर पे हमें एक message कर दें हम आपको WhatsApp पे joblet प्रवाइड कर देंगे दोस्तो अगर हम बात करें इसके educational qualification की तो इस vacancy के लिए कोई भी graduate अप्लाई कर सकते हैं इसका मतलब है कि आपका जन्म 31 अगर 1994 से पहले का नहीं होना चाहिए अगर हम बात करते हैं selection के तो selection based screening पे दोस्तो हम आपको बताते हैं इस vacancy का real fund इस vacancy में होना क्या है तो दोस्तो ICICI bank ने सिक्किम मनिपाल से collaboration किया है इसमें अगर आपको select होते हो तो आपको first में 4 मन्त का classroom training करना होगा पारींग से बैंक में दिन आपको 2 मन्त का classroom training दिया जाएगा फिर से आएम में बैंगलूरु में दिन आपको 4 मन्त का on the job training दिया जाएगा दिन आप as a bank PO appointed होगे ICICI bank में तो दोस्तो यही criteria है हो सकता है इसके लिए आपको charge देना पड़े इसके लिए आपको training के लिए लेकिन यहाँ पर आपको form fees बिल्कुल नहीं है कुछ भी बताया नहीं गया है और दोस्तो इस vacancy को apply करने का link आपको screen पे show कर रहा है आप apply now के बटन पे क्लिक करके इस vacancy के लिए apply कर सकते हूँ वीडियो को like and share कर दिना चैनल को subscribe कर लिना जय हिंद वंदे मातरम